हम में से कौन है जो बन्ना स्वर्णा नहीं चाहता और अगर बन्ने स्वर्णे की बात हो तो डिपलेक्स का नाम ना लिया जाए तो भी ज्याती है और डिपलेक्स का नाम आए तो मसरत मिस्वा का नाम जहन में आता है एक ऐसी खातून जिसने जवाँ हम्मती के साथ पाकिस्तान में मेक अडिस्ट्री में वो कमाल कर दिखाया जो इससे पहले जिसका तसवर भी नहीं किया जा सकता था मसरत मिस्वा किस तरह से अपना दिन बसर करती है डिपलेक्स में कैसे काम किया जाता है उनकी अपनी मुस्रूफियात क्या है और इसके साथ साथ वो जो एंजियो चलाती है वो उसकी देखभाल कैसे करती है यह सब जानते हैं आईए हम आज मसरत मिस्वा से मिलते हैं डिफैंस में कैम डूपलेक्स के हेड आफिस पहुंचें वहां की फ्रंट डेस्क आफिस है सलमा ने हमारा इस्तक्वाल किया से अफिस तो बहुत शानदार है देखा वी इतने सारे सर्टिफिकेट्स हैं यह कैसे आप ने इस सब हासिल कि अब अब में इस सुफफेद बालों को देख एटों ने तो ने ने तो ने अब अब आप तो हमारे लिए आज भी यंग है बलके मैं तो अगर यह कहूं कि आपक मेरे बेस्ट फ्रेंड है यह तो तैवो कि अजी बस जिंदगी का लंबा सफर है और कोशिशें जारी रही और अभी बी करती रहूंगी मुझे अच्छा नहीं लगता जब मुझे कोई लाइफ टाइम अचीवमेंट अवाड देते हैं अप्रश्य का एक अचीएशन तो बहुत है लेकिन अचीड़िउ से कता इनकंचा मुझे कर दिया अचीवमेंट अचीशे करें अछया आप कि अननीकाड़ा is अवाली आपरिट्र अटेम क हुगी अजिए अच्छा अप्राइड कार तो अवाले यह हूंगी बहुत्तृ इस फ स्टुडेंट्स होते हैं, टीचेज हैं, स्टाफ आवविसली, यहीं से स्टाफ की भी ट्रेनिंग भारा होती है, तो एक अच्छा मस्रूफ जिन्देगी जो है गुजरती रही और गजर रही है. आज जो मसर्द मिस्पा है, तो माजी में तो ऐसी मसर्द मिस्पा नहीं होगी, कैसे स्टाट किया, कैसे ख्याल आया कि लोगों को मजीद खुबसूरत बनाया जासा? हां, मैं ऐसी तो पहले ना थी. मेरे बाल काली थे लेकिन मैंने काम बहुत जल्दी शरू किया था और मैंने कराची से शरू किया था. और जब मै और मुझे sorry मुझे शौक तो डॉक्टर बने का था लेकिन क्यों के शाओी जल्दी हो गेही और फिर उनफॉचिनेटली हालात ऐसे नहीं रहें तो फिर मैं असे सिंगल पैरेंट जो थी मैंने अपना काम इसले ही शुरू किया कि मैं अपने बच्छों को अपनी मेहनत से लेके चलना चाहती थी इसका हरगेस यह मतलब नहीं है कि मेरे वालदें जो थे वो मुझे सपोर्ट नहीं कर सकते थे वे इंपायर फॉर्मसुटिकल में थे मेरे वाले और बाकी की भेहन भाई चोटे थे लेकिन मुझे एक बहुत फोकस्ट काम करती हूँ अगर मैंने यह क्त경 कर लिया कि मैंने अपने पाउं पर खुद खड़ा होना तो फिर मैंने खुदक खड़ा हूना जब आपने यह सोचा कि कुछ पाकिस्तान में लोगों को खुबसूरती का अपनी खुबसूरती को बरहने का ख्याल भी ना था उस वक्त आपने काम शुरू किया ना सिर्फ शुरू किया बलके उसके लिए मिसाल बन गई तो जए काम कैसे शुरू हुआ वाकी लोगों को तो मैं एक कॉलिज से मेरा एड्मिर्शन आ गया तो मैं यू के चली गई और वापे मैं अपनी ट्रेनिंग हासल की जब मैं वापे साहब ने मुझे अलड़ी एक कराची में सेट अप करके दिया हुआ था तो दूसरी बात थी क्यूंके डैड़ी ने सेट अप किया था तो वो सेरान की जगा वो बारबर शॉप जादा लगता था उची उची कुरसियां ऐसे रखे वे हाथ मैं का डैड़ी यह तो कुछ सही नहीं लग रहा कि यहां चाहसे मैं कटवाता हूँ वो बहतरीन है बहतरीन है मैंने का थैंक यू डैड़ी सो वो सिलसला शुरू हुआ यह डैलाइस फॉरह नहीं कर लिया था कि जो बच्चियां मेरे साथ काम करेंगी या उनको मैंने इंडाक्ट किया और ना उनकी उतनी तालीम थी और ना ही उनके पास कोई कौलिफिकेशन ऐसी थी तो मैंने उनको ट्रेनिंग शुरू कर दी जब मैंने उनकी ट्रेनिंग जाती है कि मैं तालीम हासल करूँ और मैं इसको पहलाऊ ना जिस दौर में आपने शुरू किया वो दौर तो मार्शला का दौर था और जिया मार्शला जिसमें हवातीन को तो अगर समंदर में से डूपते होई भी तिखाना है तो दबटा सर से ना हिले उस दौर में कौन आ तो आपके पास आया में कराने के लिए पहला कस्टमर आपको जी मुझे बल्कुल याद है हमारे पहली कस्टमर जो थी वो कमिशनर कराची की वाइफ थी कराची में जहां से शुरू किया सफ़र लाहॉर तक आ गई तो पिर लाहॉर आने का ख्याल कैसे आया तो तो पहल बह जब में लहूर आई तो असल में फिल्म इंडिस्ट्री जो थी वो लहूर में ही थी पंजाब में ही थी अब उस वक तक जो है वो सुल्तान राही अंजुमन और वाकी अच्छी यानि सिहतमंद खावतीन का दौर आ चुका था और नई बच्ची आ रही थी जैसे के लिशम और नीली बच्ची आना शिरू होगी थी तो वो बड़ा अच्छा दौर था मुझे मज़े आता था और मुझे बड़ी मैं और मेरी बहन बस्ते चोटी बहन तानी हमें बहुत शुक्ता सुल्तान राही की मूवीज देखने का तो अब कोई इतनी कंदासे वाली मूवी देखने आप सुच नी सकते हैं कितना मज़ा था और जिससे अंजुमन नहीं तो उनसे खाए कि आज मेरी सेट में हो है यानि के शुटिंग हो रही है तो उन्होंने कहा कि यह अपने आएंगे सुटान राही साब हम दोनों चल्किया खाड़े हमें प्रीज अपने साथ ले जाएए और हमने जाके वकाइदा शुटिंग देखी बड़ा प्यारा दौर था बड़ इच्छे लोग थे इजज़त, एहतराम, छोटे बड़ों का सब कुछ सो आई थरेली इंजॉइ तो फिर लहोर की हो देए फिर मेरे उपर लहोर जो ताना वो गालिब आ गया काम ही मज़े का ह को यहत्त जाते है लोगों को कुछ सूरत बनाना और उनको खुबसूरति उनकी लोगों को दिखाना यह कहीं दोका तो नहीं है में कॉriendさ नजर आते हैं कुछ…एड़ है कि मेक अप जो है यह भी दोके की किसम है अब बध बदल गया है अब मैं आपको बताओं कि मेक अप जो हमारी बच्चियों के लिए एक तरह से एक निसेसिटी बन गई है यानि कि अगर बच्चियां ऑफिस जा रही हैं तो उनका मैं यह नहीं चाहती है कि वो केक पेस्ट्री बन के जाएं लेकि कम असकम जब हो जाएं तो यह उनकी परस्नालिटी जो है वो गूरूमड नजर आए अरे पाकिस्तान की शक्सियात में से कौन कौन से ऐसी हवाती हैं जिए को यह शर्फ हासल हुआ कि आप उनका में को करें आप यह कहें कि कौन नहीं है हमने सब कहीं किया है एंड अच् करती थी मों कुछ दिनों के बाद ठीक हो जाती थी डिपलेक्स हेड आफिस में मेक अप सीखने के दिल्दादा तल्बा को जदीद मेक अप के गुर्ज सिखाए हवातीन के लिए मेक अप रूम में गई जहां दुल्हंक का मेक अप और फोटो शूट जारी था अप्राइडल शूट करें दुल्हन बना और इनकी यह तस्वीरें जो हैं असालेकूम हैसा मैक जो अछ्वाए एक सब्सक्राइब बाता है मेक-प की ट्रेंज्स दिखाते हैं के दो हजार अठारा बें दो हजार उननीस में जह हों कैसे मेक-प जाएगा तो फिर हम अविजिक अपने क्लाइट्स को भी दिखाते हैं और जब हम अपनी ब्राइट्स का मेकप अखारा करते हैं तो आपको यहां थोड़ा सा मसरत मिजबा मेकप के भी हावाले से बताना चाहरी थी कि यह हमारी पूरी रेंज है जो के हम मेकप ती जो हम ने इंटर्ड्यूस करवाई हैं आपको पता है कि यह जो हलाल मेकप जो है उसका जो कॉंसेप्ट है वो पूरी दुनिया में लोगों को पता तो है लेकिन बहुत कम ऐसे प्रोड़क्स है जो के हलाल है अब भैलाल क्या होताए है मतरव को यह भी तू कहते है कि कंसा भाई है इनको को बेकिन लिच्त करते हैं मैं उसकep में खांध स्थायत करती भी तो उसे होता कि इसकी एंग्रीडियेंज में एक तो अनिमल फैटर्ट शामिल होता है अब अनिमल फैट जो है कोई भी कह सकते हैं कि जिसमें पिक फैट नही है तो हलाल है, बात इसकी नही है विहरा है जी क्यूंकि नॉन्जबिया एनिमल का फैट जह वह भी फिर एक ऐसे बीटल होते है जिसको क्रश करते है और उसमेंसे जो उसका जूस सा निकलता है वह भी कलर में इस्तेमाल होता है वह बलड है वह जाहरे के परमिसिबल नहीं है तो हमारा जो मेक अप है वह है प्योर इसमें जो है वह हर इंग्रीडियंट जो है वह इस सोच के साथ डाली गई है कि यह आपको नुकसान नहीं देगी वह मैं तो गली महले में चुट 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 ब्यूटी पालर्स है आम जो हमारे तरह के लोग है वह कैसे करें कि यहां पर मेक अस्मान सही है यहां गलत है आप लोग के पास भी अपना एक बिजनस शुरू करते हैं तो कोशिश तो यह किया करें कि आप किसी अच्छी दुकान से खरीदें आपका अगर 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 इजाज़त नहीं देता है तो फिर आप ऑन लाइन आपको सस्ते प्रोड़क्स मिल जाते और नेम्ड प्रोड़क मिल जाते हैं फिर भी अगर आप अपनी बजट की वज़े से खरीद ही रही है जाली तो फिर यह गलत है यह गुना है कि आप अपनी क्लाइंट के साथ गलत प्रोड़क्ट बेच रहे हैं और कह रहे हैं कि यह तो फ़ला चीज है यह एथिक्स जो होते हैं किसी भी वोग अपनी किसी भी यह गलत कर दो एक हैं किसी भी तो प्रोड़क्ट वाहिए रही है तो यह हमारे मेंज लाँज है और इसमें मर्दों की दिफरेंट्स वहारा फ्रॉम्या तो यह कुटिंग तो डाय, शेव, बोड़ी मिसाझ, स्केइन ट्रीटमेंट वहारा सबकुछ होता है निपलरेक्स अब अब सिरफ होातीन के लिए नहीं मर्दों के लिए भी खित्मास्तों सरंजाम देता है यह बताते हु़े हमें मर्दों के सेलॉण का दोरा क्राया के लिए लिए समेपस, तो ऊ AG को अ उता हुँ मेरी अटुरुमा इख्योंगे तो ने वे भी थ। नवनभ सक्षेक। हुआ रओनाई हैं को अट शीम हमोगे लिए लिए χाहिं मर्दों के लिए अई चाहिं मल्याओं कि अजिने तो आफ उसमेख़ा हैं ताकि आपके जो अईल है वो कंट्रोल हो फिर हम मैनिक्यूर पैडिक्यूर भी करवाते हैं मैनिक्यूर पैडिक्यूर जो है पिछले जमाने में लोग जाते थे और नाखुन कटवाते थे अब रूरा तरीका हो गया एक प्रोसीजर हो गया है So we have this manicure, pedicure का पूरा एरिया यहां पर रिलाक्स करते हैं और अराम से वहारा कराते हैं जब हम अपने प्रोड़क्स इस्तमाल करते हैं तो हम इस बात का जरूर ख्याल रखते हैं कि हमारे प्रोड़क्स अच्छी क्वालिटी वाले हों लेकिन अगर कहा जाए कि आजकल के जो मर्द हैं भी हवातीन की तरह खुबसूरत होने के कौंशिस बहुत बहुत जादा हो पहले तो गए बार्बर शॉप पे बाल के ट्वाए शेव बनवाई आ गए अब उनके लिए इंट जाए है जी बकुल है और होना भी चाहिए मतलब जो बचे स्कूल कॉलेज़स से निकलते हैं और वो काम अपना इंटर्व्यू देने जाते हैं तो अब बालों में तेल लगा कर नहीं जाते हैं वो अपना ब्लो ड्राय करके जाते हैं उनको हम लोग बिलके जब हम पर बिल्रीब के लिए कैसे होते हैं, तो तो नहीं लग सकते हैं तो उस दम उनकी प्रिट जजा आप उसक्ता है यह झाला, तो नहीं को अच्छा है कि आपको एक और बड़ी इंटरस्टिंग फीचर बताती हो हमारे सेलोन का कि वी हम वेब साइट और अगर आप उस वेब साइट को विजिट करें तो आपको आप अपर के तरफ लिए जी तो उसमें देखें कि शूट्स हैं हेर कट्स हैं और यहां पर स्पेशली आप देखें की छोटे बच्शे का मैं आप से पूचने बी बहत लिए कि आपे बापसी ब्ली गरते हैं भट यूद बेगां बैस दक्तियस के शचेनल के रिए बज़ों की लिए होमारे फेले मतुबा प्रीस इनके बालों को कर देंगे बपिल्कल कर सकते हैं अब ये बच्छों को बता क कि जब वोक अपना काम करवारी होंगी तो आप भी वारिक नहीं बैटेंगे और बच्चा क्यूंकि आपको पकड़ाया जाएगा जाएगा जब एक बहुत ही इंपॉर्टन्ट जो के सबसे इंपॉर्टने में आपसे बात करने लगा था और जो आपका बहुत बड़ा कारनाम के बात करने तो आपका सोशल वर्क है जी आपको सुमाइल अगे इंशालला ज़े मैं आपको वहां लेकर चलते हूं आए जाएगे डिबलेक्स एड अफिसे के करीब ही वाक्या अपनी एंजियों समाइल अगें लेकर हमें गई है अब अब आपको यह सारा ख्याल कीसे आया इन हो नहीं के साथ माश्रा यह सिलूक करता है और पिर उनको वो यह कबोलता नहीं है पर आप उनको टेकी नियर करनी है यह आपके झdo हमें देसे में कैसे आया यह वेक आप बंसे करते हैं ०ेऑ छु हन modelo फ्री की बात है, जब मेरे पस एक बच्ची ने आके वह काईदा मुझे कहा कि मुझे ठीक कर ले आओ, उसका चेहरा इतना मस्थ था, ओविसली मेक अप से ठीक नहीं हो सकता था, लेकिन वो दिन था जिसने मेरी जिन्देगी को बदल दिया था, मैंने जहां अपने अपने अल उसने अगर मुझे चुना है, तो ये सारी जो बच्चियां आप देख रहे हैं, इनके लिए जितना भी बहतर हो सकें, कभी-कभी हाथ तंग हो जाते हैं, और ये बच्चियां समझती भी है, क्यूंकि इनको पता है कि जो कुछ भी है वो इन ही लोगों के लिए है, किसी के कामयाब नहीं होते हैं, उनका दुबारा उपरेशन फॉरन नहीं हो सकता, तो हमारी एक जिसे लिस्ट सी होती है, कि हमने कोशिश हमारी ये होती है, कि हम पूरे साल में सौ सरजरियां करें एक साल में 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 एक सा होती हैं तो फिर दस पंदरा सरजरी में भी हो सकते हैं लेकिन ओने ने वरिज पच्छेस तीस पैंतिस सरजरियां जो होती हैं वो होती ही होती है जी आज़ी आपका नाप सफीया अज़ी क्या हुआ क्या हुआ क्या था मेरे मियान मुझे जिला दिया दूसरी शादी के लिए मेरे तीन बच्चों को जिलाया और मुझे जिलाया दोंकी डेट हो चुकी है एक तीना साल का बच्चा था दस साल की बच्ची और हम दो माँ बेटी बच्ची है तो फिर आप यहां कैसे आए और आपको यहां पर क्या जब जले थे ना तो हमें लैट हो स्कुल में एंगमेंट किये गया था फैसलाबाद में तो उदर से फिर एक डॉक्टर ने हमें बा अखराजात हमारे सब अठा रहे हैं लेकन बहुत केर का रहे हैं हम आपी को बहुत दौाइं देते हैं अभी बहुत दौाइं देते हैं माशाला यह तो हम जिन्दा हैं लेकन हम तो पता रही ना निकलते हैं आई तो हम इसके सहारे जी रहे हैं आपके लिए तो थम्स अप ह आपने, उसके इन तलीम के लिए, फिर कुछि करते हैं हुए जी जी हम वह बचियां जो के पढ़ना चाहती हैं उनकी लिए फिर हम उनकी स्कूल की कॉलेज की फीस्पहारा जो है वाज़ हम उनको देते हैं हमारी एक बची लॉयर बन चुकी है, हमारी तीन लड़किया नर्सिस बन चुकी है, हमारी ग्राजविशन कुछ बच्चीयों ने किये, किसी ने मैट्रिक भी कर लिया है, जो छोटी बच्चिया इन हासात का शिकार हो जाती है, कि बाप में जब फेका तो छोटी बच्चीयों को में वे टिजाब चला गया या जिसे जलने में, तो उनको उनके स्कूल की तमाम जो इखराजात होते हैं, और यह सिर्फ यह नहीं है कि साउट अफ पंजाब में तो सबसे ज्यादा होते ही है, लेकिन सिंद में, के-पी-के मे कभी आपसे के-पी-के की, बच्चीयों मेली थे, इसीतरह से हमारे पास। बलुचिस्तान से भी कुछ बच्ची आंएं ऑन्फॉर्चिनेटली उन तक हमारा पहुँचना जारा मुशिल होता है लेकिन जिन तक हम पहुँचते होंके हम पूरी कोशिश करते हैं कि उननका किनु और संतरे तोडने और खाने कभी हम अगर कराची में हैं तो हम समंदर की किनारे के जाते हैं जी हमारी अलहमदलिल्ला इस वक्त मेरे खाल में 19 बच्चियों की शादिया हुई हैं और वो 19 बच्चियों जो हैं उनमें से किसी भी एक बच्ची की शादी किसी माजूर के साथ नहीं हुई है प्यारे बच्चों के साथ जिनके घर वालों ने उनको एकसेप्ट किया है और बहुत सी हमारी बच्चियों के तो अब मार्श अलह से बच्चे भी हो गए है जी सलमा कुछ बताईए कैसे आप मैम तक पहुंची क्या हादसा हुआ और इसके बाद अब आप में इतना कांफिडेंस मुझे खुद देखकर जो है अन्दाजा हुआ कि ऐसा तो कांफिडेंस हम लोग मीडिया से हैं हम में भी नहीं है बिल्किल सर् you are absolutely right की मेरे अंदर बिल्कु इतना कॉ इतना कॉंफेडेंस हिन्ही नहीं जो कblem मेरी मेरी मैं मुझे गू इतना कॉंफिडेंस ही नहीं क्यूंके मैं बहुड चोटी थी जस्क पर जब एक एक डब गया था तब मैं सान्साल की थी और यह इतनी कॉन्फिडेंट है माशा अला से वक्त के साथ साथ पहले जरा सल्मा शर्माई घवराई रहती थी, अब तो मैंने इसका नाम क्या रख दिया है? तितली तितली क्योंकि तितली की तरह इदर उदर पूरे डेपलेक्स में फिरती रहती है, क्लाइन्ट से थापी विधर, क्लाइन्ट नाम लेके पूछते हैं कि आज सल्मा क्यों नहीं नजर आ रही है और अभी कुछ दिनों पहले शबनम आई वी थी ढाका से, तो शबनम की तो यह कोई चहेती है ना, क्योंकि वो तीन दफ़ा आ चुकी है और तीनों दफ़ा वो सबसे पहले आके पूछती है, सल्मा नहीं आया आज तो सल्मा वो आगे बढ़के उनको ग्रीट करती है बट वो उनको नहीं सबको ही ऐसा ग्रीट करते है समाइल अगेंस से घर की जानिब रवाना हुए तो स्माइल अगेंस पर पैसा बहुत खर्च होता होगा यह आता कहां से स्माइल अगेंस की फांडिंग जो है वो हमारे जो प्यारे दोस्त हैं जो क्लाइन्स हैं मेरे अपने रिष्टेदार बेहन बाई माबाब वगरा डोनर्स जो हैं वो अपना सिर्फ हमारे इस मुल्क से पाकिस्तान से बाहर से भी आते हैं तो वो इन बच्चियों को देखते ड़ु इन उनकी खौहिश है कि उनसे मिले और रम्जान के दिनों में हमारे पास सबसे जादा लोग जागात जो है वो देते हैं तो मैं हमेशा यह कहते हूं कि जी जागात के लिए खाली रमजान को मुख्तासमा करें जाकात değildज कात जो है वह साल की किसी महीने में भी दे सक जबा, फलाही, कारकुन, कहना चाहिए उसको, एक मसरत मिस्पाख खुद के लिए भी तो है, वो आजकल कैसी है? में दुआ यह मांगते हूं लग्या आज़ा है, लग्या नहीं होना चाहिए था, यह कहीं जादा होना चाहिए था, क्योंकि काम जो है बहुत जादा हो जाता है, और मैं उसमें, मैं खोशिच करते हूं कि मैं अपनी चीजों को मैनेज करूँ यानि कि मैं अपनी घर में हूँ तो वो टाइम जो है, वो मेरे घर का है, मैं ऑफिस में हूँ तो फिर मैं ऑफिस के लिए हूँ, जब मैं अपनी स्म अब वो कराची में रहते हैं, मेरी बेटी रिदा जो है वो लहुर में उसकी दो बच्चे हैं, जोए और जायान तो उनके साथ भी मुझे टाइम दिल जाता है, कि मैं उनके साथ स्पेंड करूँ तो हफते में एक दिन ऐसा जरूर होता है, कि ये बच्चे जो हैं वो मेरे पास आएं, मेरे घर में वो टाइम स्पेंड करें यही तो पूछना चाहते हैं, इतनी मस्रूफियत में भी अपने लिए वक्त निकालती हैं अपनी लिए जो मेरा वक्त है वो सुभा सवेरिका होता है, यानि कि नमाज के बाद जो टाइम है उसमें चाहे मैं पढ़ूँ चाहे मैं बाहर जाके अपने पौदों को अपने गार्डन को देखूँ और मैं अपनी जो मेरे बहन भाई मुलक से बाहर हैं वो टाइम भेतरी जो मैं पढ़ती हूँ तो मैं अपनी बूटी बुक जो है वो तक्रीबन खतम कर लिये तो वो मैं उन बची ओ के लिए लिख रही हूँ जो के घरों में होती हैं लेकिन जो शह देफोड नहीं कर सकती हूँ तो वो घर में किस तरह से अपना खियाल रख सकती हैं और एक और मैं यहाँ जो कि मेरे मरने के बादशाए होगी वो मेरी अपनी बायॉगरफ्य हैं मैं इसी क्या यद्धि में चीज़ होगी जो आप चाहती और मरने के बाद पपब्लिश रहत हैं मैं यह समझती हूँ कि जब कोई किताब लिखता है तो बहुत बड़ी जिमे दारी कीके अ जब कोई राय काइम करना या किसी के बारे में और ये तो नहीं हो सकता, कि आपको जिद्थगी में और ना मिले हो नेगिटिविटी ना हो या आपकी जिद्थगी में उतार चड़ाओं ना आया हो शसको कैसे हैंडल किया, कैसे उसको मैंने अबूर करने की कोशिश की यह से जो रखने या मरहले आते थे आ टो वो किसी एक शक्सियत पूल तुन से नहीं है कि उनके बारे में गलत लिख रहु है जिब मेरे नस्दीख, फर आपके जिंदेगी के दूर में जिन चिन्से आपके के मुलाकात होती है। वह आपके पर एक नक्ष्ट छोडते हैं। और वह नक्ष्ट येधर पॉजितिव होता है ये नीगटिव होता है। जिनके बारे में जब जिनकी बहुत तल्ख लगी बहुत सी दफ़ा ऐसा हुआ जब आपको लगता है कि बस अब ये चीज खतम हो जानी चाहिए या किसी कोई धोका आपको दे जाते हैं कोई आपको जिसे आम जबान में कहते हैं चुना लगा जाते हैं तो ऐसे वाकियात होते रहते हैं लेकिन मैं उन तमाम तल्ख हकीकतों को और तल्ख वाकियात को एक पॉजिटिव पहलू से भी देखती हूँ कि मैंने उससे क्या लर्न किया और उस तल्ख हकीकत मेरी अपनी गल्पी कितनी थी मसरत मिस्पा माडल टॉन में 1936 के बने घर में रहती हैं घर की डेकुरेशन उनके जोग की अकास है बेटी रिदा अपने बच्चों जोया और जियान के साथ घर मुलाकात के लिए आ गई मसरत मिस्पा ने बेटी और नवासों का इस्तकबाल खूप प्यारों महब्बत के साथ किया मतल्च वह बहुत जाब अजाम मैं तो जाब जवादें अब बहुत सिंपल है आपको रिदा से जवाज़र एपंचे से साथ प्यार बहुत थे प्यार पर शोर आप को रिदा नहीं किया किया यहाँ यह लेकिन जित्ती भी चीजें पर मुझे डान पड़ती थी अगर यह कर लें तो मुझे डान पड़ी है कि मैंने दोग कैसे लिया आ यहांइने से रजाए हैं? यहांग भंचे wa Canadian Cubab यहांजे प Burada अरहा है भोड मुच भंचे को यह मुच बात है इसज को सजईलर था बात है का की विस्की इसara उतलाण अजे का हुआज़ जो अरिदा रिदा की यह शीकायत है वह Soyta कि हर वो चीज जिसको मैं इसको मिना करती थी अब अगर यह बच्चे करते हैं तो अच्छा लगता है मैं कोई बात नहीं और यह कहती है अम्मा आपने तो मुझे हमेशा मिना किया ता इस बात के लिए रिदा वालदा जाद अची है या बिंगे इंटर्प्रेनर आप क्योंकि इस डिलेशन्शिब को तोनों तरह से थी श्पिरियंस किया विए अब जाद अर एस बौस अर जाग्या रहाब यह में पथूर्ज से बबात आच्छी है बहुत अबहुत अर्स्थियार्व में था किया आपने लू जाए बहुत अच्छी है और ंच्छी है बहुत अश् अगर कभी को शिकायत रही आपको अपनी वाल्दा से तो आज कह दे out आज शिकायत ये जिए कि अमा नही कह सकती नहीं बहुती हम आज कह सका था उस्टे मुझे हमेशा रहती ही और इनको पता भी है तो कोई ऐसी खोयश जो पूरिणा की हो माम्ने इसी कोई ख्वाइश नहीं है जो पूरी नाखियों अमाने यह ज़रूर है कि जब यह एकसब मेरे लिए उन्हे उन्हें नाश्ता बनाना छोड़ दिया था हर संडे को अम्मा जथी उनका उफ होता था तो मुझे अंडा बना के दे दे अच्छली कभी-कभी जब करती है तो को अच्छा कुप करती है लेकिन काफी अरसे से कुछ डिश नी बनी तो अब यह बताएं कि जब यह बड़ी हो रही थी तो मेरे अकसर चीजे जो थी ना वो मुझे मिलती नहीं थी वो रास क्या था आज वो भी पता चले अज बस वो रास यह था कि वो अकसर मेरे पास होती इतकी हुआ है ना लेकर और और जो उसके बतायएग आप भी कुछ बतायाएगा अपनी मा मा के बारे में हैं minutesma दो जो है वो भी कोई अपनी शयर्टों भी औह उन तो भी मजे पता चल जा था कि कि अब अगर वो गाय बस तो रिदा के पास से मिले अज़ा आपशो वह सुन देख यह नहीं up cucए हो, आख और Isto नहीं चाहिए ? चाहिए यह हम संना कि आख चाहिए, कोना मmpff civ हुआ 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 है गुर् समय होगोजीताgle की उसमने की नुचावा़ता थाविए अहीं दो क्लि की। वेरी गुड़ अजब आए थी तो मामा को क्या करके दिखाया था आप तो अप तो कुई अप तो कुई मतलब के फंकार होती जा रही है खाना पकाने का आपको कितना शौक है आप पकाती भी है या किछन में जाना नहीं होता है अप सो तो खेल टाइम नहीं के लिकिन मैं यह नहीं कहुंगी कि मुझे पकाता नहीं आप लेकिन को इतना बहुत बहुत आला भी महीं खकाना थाकुर्टछनाइब झाली अपन्जाभी भी सीखिए आपट यहा विल् Assasğa को मौनिप्च़ के साद बड़ती है बुच्छों के स तो मैं नहीं कोशिष करती रहती थी तो एक दफ़ा मैं किसी सिस्माइल को गैज वाल बाल तो उनोंक तरग एप्राओ इस अन्यों आपकी तरह स्वाल था कि वही तो था प्ञाप्जाबी हो तो मैंने गाए तो अहो जी तो है वहां किया तो मैंने कर जोड़ हॉली जाही लेंदव मेरे नाम थामर जाए नहीं तामर जाए अगा तो मुल्तान की तरफ जाके हुआ था था रिदा आपके जो हुआ है वो भी एक इसी तरह के बिजनस से हैं तो इस अप्टिशन रहता है घर में वो कहते है इस अप्टिशन रहता है तो बहुत सपोर्ट रहती है दोनों के लिए लेकिन उनकी मार्केट बहुत दिफरिंटह देप्टैस की मार्केट बहुत दिफरिंटह एंफ minimalistि आ है। in fact I think अप्ट इक अच्छा यूईनिंग जिसमें हम तोनों की बिस्निसें और प्रिफेस्शन वालदाज भो रंगों को पसंद करती है रंग उनको पसंद है आप अब भी मेक अप लगाव है। नहीं यह वही है, M.M. मेक अप है। M.M. M.M. मेक अप है। यह जेरली मुझे साधी चीजे हैं। बेटा जो है कराची में, बेटी अपने पिया घर सदार गें। उदासी तो होती होगी, उदासी के लमाद में पिर क्या करती है। उदासी तो नहीं होती है, लिकिन जब अकेले कोई टाइम मिलता है। इस वकित मैं अपने बच्चे इनके पास भीज देती हूँ। बलकि आपको कभी भी उदासी हो तो उदासी हो तो उसी वक्त मुझे बताइगा में दोनों अपना शेतान बच्चा और जोए को भीज़ागी। बहुत शुक्रिया क्यूंके जोए थी ना वह बहुत प्यारी बच्ची है। थी और है। जोए भीज़ा में फर्सान भीज़ाइए बेक्ट करता है। नहीं जोए तो यह जच्ची है। लेकिन बलाछी प्येक्ची अपना। बलाछी ठाइनग मां अश्वी जञ़ बच्ची लिए को गहां मेंता है। जञ़ँ बच्ची है। किस तरह कि मुसी कि उसे? वो भी परानी तो नहीं पसंदा आगा। को यह किसा भी वख था जब मैंने अच्छी मैंने सीखा गाना जी हमारे अस्ताद आते थे और हम दो तीन बहनों अलम्दलिल्ला वैसे कहना चाहिए लेकिन घर में सब की आवास प्यारी है तो मैं गाना भी सीखती थी वो हर्मोनियम के उपर और दूसरे बहन भाई भी पर उसके बाद वक्त जो था वो इतना सुकुरता चला जा रहा था कि उसके लिए रियास करना जरूरी होता था आप सुबा भी करें आप शाम को भी करें वो उसके लिए टाइम ना बचा बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपका आपने अपना दिन जो है पूरा दिन हमारे साथ बसर किया आपका बहुत कीमती वक्त है वो जो आज मैं स्माइल अगेन में गया जो आपके डिपलेक्स में गया जिदा आपका बहुत शुक्रिया आप दोनों जिस तरह से काम करती ह हमने वो भी देखा और इस तरह से मेहनत करती है वो आप हम सब के लिए एक मिसाल है मैं बहुत-बहुत शुक्रिया आपका इस प्रोग्राम में शामिल होने है